कि आपको क्या लगता है कि किस तरीके से जो ये सफलता आज फिटजी को मिली है बेसिकली और बच्चों को भी मिली इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सब्से पहले मैं सारे बच्चों को बात बाता देता हूं यह एटांटसाएं में हम इन चाही है coy ピर यह सोच रखा रखाता वह रहें कर आए कुछ बच्चोंさい कर सकते tutaj तो इसके लिए मैं बहुत खुश हूँ हमारे सारे स्टाफ के तरफ से सबको बहुत बहुत बदाई और इसके साथ साथ एक कोईशन मेरा ये भी है कि जैसे कोचिंग में तो काफी अच्छा-च्छा मैटेरियल भी मिल रहा है बहुत अच्छी मोटिवेशन वी लेकिन आक आक लोग topping पे है तो ऐसे में कई बार सोशल मीडिया बच्चों को अप करने का क्रता है उच्छे ली ड़ीत देखे, शोशल मीडिया एक अलग तरह का इंफ्लूएंस है, हमारे बच्चों को हमने स्टार्टिंग से ही ये गाइडेंस दी थी कि देखो, क्योंकि ऑल्लाइन के टाइम इन्होंने पढ़ाई स्टार्ट की थी जब पैंडेमिक चल रहा था, हमने इनको ऑल्लाइन क्लासेज ऑफलाइन की जैसे दी थी स्टार्ट क्लासेज और हमने उन्कोह जो जो गाइडन्स दी खेंड हिसे इनको क्लियर हो गया था कि आफ्लाइन इस दो राइट न और शिर्ट एल्याज बार घंडे माड़्यका था हैं और बblaपी में दो किस आपको देखने को मिला पैर फे इसलिगा है fan Şuawsky करूंछा लेट बेज Nebel मैं काफी इक्टे का था था या फिसक्स ही उसे हुग गाई बदिक से युछ पे लियए और हमसे ची पर उब लेगों जो युग की खbor widgets और करते थे उनके ये किमिस्टी से फैदा भी हो गया इस साल के मिश्टी का लेवल अच्छा या बच्छो ने काफी अच्छा कैमिश्टी में और किया है мож सी फिजिक्स नतलब यी जा है बच्छों के लिए लेकिन आई फील की पेपर वस बैलेंस्ट अगले साल का क्या टार्गेट है सर अगले साल हमारा टार्गेट तो यही है कि इससे बैतरीन रांक के लिए हम लोग और मेनज करेंगे और जो हमारा टेडिशन रहा है लास्ट फोटीन यह से हाइस नमबर आफ सेलेक्शन वो हम लाइंगे और सिटी टॉपर के इलावा मैक्सिम्म सेलेक्शन इन टॉप फंडेट रैंक सी मेरा टार्गेट है थांक यू सो मजश आपर टॉपिंग टॉपिंग टॉन यूज